हे गार्स गुड आफटरनून तो कैसे हैं आप सब लोग आई हो कि आप सब लोग बढ़िया होंगी मैं भी फिल हाल ठीक हूँ इस वर की किरपासे आप लोगों के आसिरवासे मैं फिल हाल भी ठीक हूँ कर जैसे कि मैंने चोड़ा सा पोष्ट डाला हुआ था कि मेरी पैर में चोट लगी है तो आप लोग पूछ रहे थे कि क्या हो गया है वह भी माव लोगों को बताऊंगी और लग भाग एक हपता हो गया है मैं पुरे बैटरेस्ट पे हूँ और आप लोग सोच रहोंगे कि मैं बैटरेस्ट पे हूँ तो वीडियो पोस्ट कहां से कर रही हूँ तो उसके लिए बता दू कि जो मैं वीडियो अपलोड कर रही थी अभी तक वो पुरानी वीडियो जैनि कि मेरी गैलरी में सेप थी मुझे एड़िट करने का टाइम नहीं हो पा रहा था तो इस बीज मैं तो मैंने एड़िट करके पोस्ट करी हूई है और फिलहाल एक हपते से मैंने कोई वीडियो या फिर कोई ब्लॉग नहीं बनाया है क्योंकि मैं बैठ पे पड़ी हूई हूँ अभी मेरा दर्द काफी हद तक ठीक है मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दू कि मेरे पैर में क क्या हुआ है तो यह सुख दुख है नव हमारी जिन्दगी में लगे ही रहते हैं कोई बड़ा इस्यू नहीं है बस नॉर्मल सी चोट आई थी और हो कर दिए आगे जल्दी जल्दी रीकावर हो जाएगा आप लोगों का प्यार आपता है वो एक पावर का काम करता है जो द शेयर करती हूं तो थोड़ा सा जो दुख होता है न लाइब में वो भी मैं आप लोगों को शेयर करूंगी इससे क्या होता है ना इससे दुख तो कम नहीं होता है बट यह होता है कि थोड़ी सी हीमत मिल जाती है हम लोग कभी-कभी अपनी हीमत खो बेरते हैं आप हार मान या क्या हो गया मेरे साथ इतना बड़ा क्या ऐसा कुछ भी नहीं है बस हलकी सी चोट है वो हो जाता है वो समय की अनुसार वो खाव भर जाते हैं वो दर्द कम हो जाता है बस सबर की जरूरत होती है वो तो हमें करना ही पढ़ता है तो मैं भी फिलाल एक हटे से जैसे कि तो यह दुख हो रहा है थो मुझे कि जो मेरा काम था नहीं चाहिए वो मेरी फैमले को करना पड़ा या फिसारा बर्डन इनके ओपर आगिया है उस पात का थोड़ा सा दुख हो रहा है क्योंकि हम लेड़ी जोगा ऐसा होता है ना कि लास्त मतलब यानि कि जब तक आप बै तक हमें ठोकर ने लग जाए एक ठोकर आप आप जो हमें थोड़ा सा रह्ष्ट या फिर थोड़ा सा क्या बोलते है कि आभास कराती है अगर जिन्दगी में दुख ना हो तो सुख की तो कोई वैल्यू नहीं कोई अहमियत नी है दुख के बाद सुख का एहसास होता है तो इसने कुछ भी नहीं है सिर्फ दहरी रखने वाली बात है ठीक हो जाएबा हुआ यू कि होता है कभी कभी कोई बताब जब दुख आना होता तो बाहर में दसा होती ना वह बाहर जाकी नहीं होता है तो वही मेरे साथ हुआ बस इल बैट पर बैटी हुई थी और मैंने बस अभी मैं फिर देखोंगे इनको सिर्फ देखोंगी क्योंकि अब मेरा टाइम खाना बनाने का हो रहा है रहत का खाना बनाना था तो मैंने फोटोस देखी उसके बाद मेरा टाइम हो गया था खाना बनाने का मैं किचन के तरफ को जा रहे थी किचन के तरफ को जैसे जा दूसरा कदम जैसे बढ़ा रही थी तो मेरा पैर एक्दम से मुड़ गया और मेरा पैर पे आ गया इसके वज़े से थोड़ा सा इसमें मोच आगई और स्वैलिन से आई थी तो उस समय का जो दार्द था वो तो होता ही है चोट लगे तो होता ही है तो इन सभी लोग ने मुझ पानी को लागा होगा साइब पैर में कुछ लगाया सर में तेल लागाया होगा यह सब जीजह होई और थोड़ी देर में मैं एक्दम ठीक होगी ती यानि कि मैने पैर त्रेका तो मैं ठीक थी तो फिर मुझे लगा कि यार इन सबको बूरा लग रही थी मैं यहापर चोट पानी विखितां आ सर थी मैं जेना को आले अजना में के शिरा आप नमग तक ना में बाद सब आम के लाने के बाद सम्हाने की बाद कुछ कि बढ़ी और कहल खाया नहीं क्लाना के लासे में 13 अमीटे से वह तो अराम ठीक था थीम्हा देखा में पूरिग बैया थीक चुछ सूबे उठना है बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट पनाना है क्या बनाना है वो माइंड में रात कोई चल जाता हम लोगों के तो यही सोच नहीं थी यह सोच के सोवे कि सूबे चलो मैं ठीक हूं और जैसे उठी सूबे डोश की तरह अलाम बजा उठी पैर नीचे रखा तो यह पैर मेरा लगा ही नहीं है इस पैर से मैं चलनी पाई यानि कि इसमें बहुत जादा दर्द था जितना की पहले दिन था तो इन्होंने मुझे वाश्रूम तक तो छोड़ा बट वहां से मैं कैसे कहा यह दरा ही मुझे पता ही में चला क्योंकि मैं बेहोस हो चुकी थी त तो थोड़ा सा में डर लगा कि यार ऐसा क्यों हो रहा है चलो दर्द तो एक हत्त की चोट लगी है दर्द होता है बट बेहुसे क्यों रही है तो थोड़ा चिंता थी तो हमने इस नमबर लगाया और सिधे रहे वाश्पितल गए जाने के बाद भी में यह सोची थी होता है उसमें तो इसी गैपिंग आ गई है इसको ऑपरेट करना पड़ेगा तो ऑपरेट की नाम पे हम गवरा गए मैं गवरा गए पसनल तो मैं गवरा जाती हूं तो मैंने का डोक्र सा मुझे ऑपरेट नहीं करना है बस आप मुझे पट्टी लागा के भीज दीची तो सब्सक्राइब नहीं करना है तो यही चीजे हैं आप लोग जो नजदी के हैं मुझे मिल रहे हो मतलग भग यार मैं तब एक हाप्स दिखाएंगे इसको फिर वापस दिखाएंगे इसको फिर इसमें एक्सरे करने के बाद पता चलेगा कि क्या करना है अगर दुबारा पट तो इस WAS इसमें एक हमारा अपनी एसमेध को बनाईए रखी परग और अपनी हमत को भी बनाईए रखेगा का अज आपके लुख दुख होते है वो चलते रहता दया है तो आते रहेंगेश होते हैं मेह सब को प्लॉक गवाते हैं मेरी लाइब मेरी लाइब हेstill जो हिरते आते हैं और चलत चलते गवार पर दू नहीं जाने जन् ninja नहीं है। और मैं विडियो के मादम से आफ मों बताते रहांगी और अपने ब्लोक्स बनाते रहांगी आगी को भी ठीक है तो यहीं फिर वीडियो को एंड करती हूं तो कैसा लगा आफ है आफ लोगों को आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना, अपने दोस्तों के शायर करना, मैं सारीता मिलती हूँ, आपको ऐसे ही नेक्ष्ट ब्लोव पे तब तक सस रहिए, मस रहिए, खुश रहिए और अपना ज्याद रखिए